Hello friends, welcome back to my channel Journey to Dreams. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं SP Bakshi की synonym based revision exercise की एक्सरसाइज नंबर डी। तो without wasting any time let's get started. तो उसका पहला क्वेश्चन है, the coach followed a devious course to its destination. तो इस सेंटेंस के बीच में एक बोल्ड लेटर में वर्ड लिखा हुआ है डेवियस, हमें इसका सिनोनिम बताना है। तो सबसे पहले मोटा मोटी इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग देख लेते हैं। कोच ने अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँचने के लिए एक टेढ़े रास्ते को फॉलो किया। यहाँ डेवियस का सेंस है टेढ़ा। ऑप्शंस देख लेते हैं, डिफ़िकल्ट, शॉर्टकट, स्ट्रेट, विंडिंग। तो डिफ़िकल्ट तो कठिन, शॉर्टकट भी शॉर्टकट हो गया, स्ट्रेट सीधा, विंडिंग इसका मतलब भी होता है टेढ़ा, तो इसका आंसर होगा विंडिंग। नेक्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं, it would be impertinent to suggest that he was generally wrong. देखते हैं सेंटेंस का हिंदी मीनिंग क्या होगा। यह सजेस्ट करना अभद्र होगा कि वह आमतौर पर गलत था। तो जो ये इम्पर्टिनेंट लिखा हुआ है इसका मीनिंग होता है अभद्र। तो देखते हैं इसके ऑप्शंस क्या हैं, fair, correct, rude, impartial. Fair तो साफ निष्पक्ष होता है, करेक्ट भी सही होता है, रूड इसका मतलब होता है अभद्र, और डी इम्पार्शियल इसका मतलब भी होता है निष्पक्ष। तो इसका आंसर होगा रूड। नेक्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं, आर फेट्स सीम्ड इंटरट्विंड। तो देखते हैं सेंटेंस का हिंदी मीनिंग क्या है। अ, हमारी किस्मत आपस में जुड़ी हुई लग रही थी। तो इंटरट्विंड का मीनिंग होता है जुड़ी हुई। तो देखते हैं इसके options, complicated, destined, complex, linked. Complicated नहीं हो सकता, डेस्टिन्ड भी नहीं हो सकता, कॉम्प्लेक्स भी नहीं हो सकता, लिंक्ड इसका मतलब भी होता है जुड़ी हुई। तो इसका आंसर होगा डी, लिंक्ड। नेक्स्ट है fourth, he displayed a distinct tendency to long winded speeches when asked how he was. इसका हिंदी मीनिंग देख लेते हैं, उसने लंबे चौड़े भाषणों के लिए एक अलग प्रवृत्ति प्रदर्शित की जब पूछा गया कि वह कैसा, वह कैसा था। तो लॉन्ग विंडेड का मतलब होता है लंबे चौड़े। तो ऑप्शंस देख लेते हैं, boring, repetitive, circumlocutory, hyperbolic. Boring तो नहीं हो सकता, रिपीटेटिव भी बार बार दोहराना, सरकमलोक्यूटरी इसका मतलब होता है वर्बस या बहुत, जिसमें बहुत ज़्यादा शब्द हों, और हाइपरबोलिक होता है बढ़ा चढ़ा करके। तो इसका आंसर होगा सरकमलोक्यूटरी। फिफ्थ देखते हैं, this library was built with donations from the munificent citizens of the city. सबसे पहले देखते हैं इसका हिंदी मीनिंग। इस लाइब्रेरी का निर्माण शहर के बड़े उदार नागरिकों के दान से किया गया था। म्यूनिफिसेंट का मतलब होता है उदार। तो ऑप्शंस देख लेते हैं, वेल टू डू इसका मतलब होता है धनी, जेनरस इसका मतलब होता है उदार, रेस्पेक्टेबल सम्मानित, लर्न शिक्षित। तो इसका आंसर होगा जेनरस जिसका मतलब होता है उदार।
नेक्स्ट है sixth, some satirists are known for their trenchant style. इसका हिंदी मीनिंग देख लेते हैं। कुछ व्यंग्यकार अपनी कटु शैली के लिए जाने जाते हैं। ट्रेंचेंट का मतलब होता है कटु। ऑप्शन देख लेते हैं, sharp, critical, aggressive, incisive. Sharp का मतलब होता है तेज, क्रिटिकल का मतलब भी होता है गंभीर, एंड अग्रेसिव का मतलब होता है क्रोधी, एंड इंसाइसिव का मतलब होता है कटु या तीखा। तो उसका आंसर होगा इंसाइसिव। नेक्स्ट देख लेते हैं, the navy gave tactical support to the marines. तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग होगा नेवी ने नौसैनिकों को सामरिक सहयोग दिया। ट्रेंचेंट का मतलब होता है सामरिक, इन द, इसको कह सकते हैं हम चतुर या फुर्तीला। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, sharp, sorry sensitive, strategic, expedient, expert. Sensitive भावुक होता है, एक्सपीडिएंट उपाय होता है, एंड स्ट्रेटेजिक होता है सामरिक, और एक्सपर्ट होता है विशेषज्ञ। तो इसका आंसर होगा स्ट्रेटेजिक। नेक्स्ट देख लेते हैं eighth, businessman who lack acumen can not be expected to be very successful. इसका हिंदी मीनिंग देख लेते हैं। बिजनेसमैन जिनके पास कुशाग्र बुद्धि की कमी है उनसे बहुत सफल होने की आशा नहीं की जा सकती है। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, smartness, sharpness, keenness, cleverness. Smartness का मतलब होता है शोभा, शार्पनेस का मतलब होता है कुशाग्रता, कीननेस का मतलब होता है उत्सुकता, क्लेवरनेस का मतलब होता है चतुराई। तो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है शार्पनेस, जिसका मतलब होता है कुशाग्रता। नाइन्थ देख लेते हैं, we are happy that the two countries are trying to find an amicable solution to their disputes. सबसे पहले सेंटेंस का हिंदी मीनिंग देखते हैं। हमें खुशी है कि दोनों देश अपने विवादों का सौहार्दपूर्ण समाधान निकालने की कोशिश कर रहे हैं। एमिकेबल का मतलब होता है मैत्रीपूर्ण या सौहार्द, सौहार्दपूर्ण। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, a just, an appropriate, a durable, a friendly. तो अ जस्ट का मीनिंग होता है एक न्यायोचित, और एन अप्रोप्रिएट का मतलब होता है एक उचित, और सी ए ड्यूरेबल का मतलब होता है एक टिकाऊ, और ए फ्रेंडली एक मैत्रीपूर्ण। तो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा अ फ्रेंडली। अब देख लेते हैं tenth, it is exasperating to listen to the suggestions of the minister about the educational reforms of which he knows nothing. तो सबसे पहले इसका हिंदी मीनिंग देखते हैं। शिक्षा सुधारों के बारे में मंत्री के सुझावों को सुनना परेशान करने वाला है, जिसके बारे में उन्हें कुछ भी पता नहीं है। एग्जास्पेरेटिंग का मतलब होता है परेशान करने वाला या तंग करने वाला। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, irritating, amusing, disappointing, boring. Irritating का मतलब भी होता है परेशान करने वाला, और अम्यूजिंग का मतलब होता है मनोरंजक, और डिसअपॉइंटिंग का मतलब होता है निराशाजनक, और बोरिंग का मतलब होता है उबाऊ। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा इरिटेटिंग। नेक्स्ट देख लेते हैं eleventh, एक sorry the disgruntled member of a party are a constant source of tension to the party leader. सबसे पहले इसका हिंदी मीनिंग देखते हैं। एक पार्टी के असंतुष्ट सदस्य पार्टी के नेता के लिए तनाव का एक निरंतर स्रोत है। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। Disloyal, dishonest, discontented, dispirited. Disloyal जो आ, क्या बोलते हैं उसको, वफादार ना हो, डिसऑनेस्ट जो ईमानदार ना हो, और डिसकॉन्टेंट असंतुष्ट, डिसस्पिरिटेड मायूस। तो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा सी, डिसकॉन्टेंटेड। नेक्स्ट देख लेते हैं twelfth. He is so garrulous that all sober persons avoid his company. वह इतना बातूनी है कि सब शांत व्यक्ति उसकी संगत को अवॉइड करते हैं। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। Quarrelsome, talkative, domineering, foolish. Quarrelsome का मतलब होता है झगड़ालू, टॉकेटिव का मतलब होता है बातूनी, डोमिनियरिंग जो घमंडी होता है उसको बोलते हैं, और फूलिश तो मूर्ख होता ही है। तो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा टॉकेटिव। नेक्स्ट देख लेते हैं thirteenth and last. Temperance in eating is conducive to health. इसका हिंदी मीनिंग देखते हैं। खान पान में संयम स्वास्थ्य के लिए अनुकूल है। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। Discipline, caution, moderation, care. Discipline का मतलब अनुशासन होता है, कॉशन का मतलब सावधानी होता है, मॉडरेशन का मतलब संयम होता है, और केयर, केयर का मतलब देखभाल होता है। तो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा मॉडरेशन, जिसका मतलब होता है संयम। Thank you for watching. अब हम करेंगे कल को नेक्स्ट एक्सरसाइज। तब तक के लिए बाय बाय।